ओम नमस्ट शुआ है और हरमादेव आप सभी का हुमारे यूटूब सेनल पर शुआगत हैं आपने कही बार कहीं सारे मंत्र देखे होंगे पड़े होंगे उनके बारे में जहनकारी लिये होगी कि कौशा मंत्र किस काम के लिए लिया जाता है परियोग में किया जाता है तो ऐसे ही मंत्र होते हैं वाक्षित्ति के होते हैं किसी शक्तियों के सित्ति के होते हैं किसी को दुष्मनों का विनाश करने के लिए होते हैं बहुत सारे मंत्र होते हैं आज आपको जो मंतर बता रहे हैं वो है वाक्षिद्टी का मंतर आपने ये कहीं बार इस मंतर को देखा भी होगा साइट तक लेकिन इसका विसेस परियोग किया जाता है कि आप अगर वाक्षिद्धी वो होती है कि आप जो बोलते हैं वो बिना सोसे ही वो जो बोला जाता है वो सस होता है यानि आपने किसी को कुछ कह दिया कि यह आपके ऐसा हो जाएगा तो वो कुछ समय बाद में उसको फल मिल जाता है कि हाँ ऐसा हो गया तो ये एक होती है वाक्षिती होती है यानि आप जो बोलते हैं वो छस में बदल जाता है ठीक है तो इसी की सिद्धी के लिए एक मंत्र है उस मंत्र को आप नोट कीजिएगा और इसके लिए करना क्या है ध्यान रखिएगा कि अगर इस मंत्र का जब करने की बाद में इसका कम से कम 11,000 हवन करे अगर घी के साथ में घी की आउती के साथ में इसका हवन किया जाता है पहले इसको जब किजिएगा कम से कम लाग सवा लाग जब किजिएगा मंतर बिल्कुल सोटा है मंतर शुन लेजिएगा ओम हरीम कामेनी श्वा ये एक सक्ति का मंतर है ओम हरीम कामेनी श्वा इस मंतर का आप जब किजिएगा लाग सवा लाग जब किजिएगा उसके बाद में कम से कम 11,000 घी की आऊटी दिजिएगा अगर आप ये किसी की देख रेक में या किसी सिद्ध पुरू से या किसी सिव आप स्वैम भी किसी सिव मंदिर में या शिव शाधना में रात होते हुए अगर ऐसी शक्तियों की शिद्धी करना चाहते हैं तो ये सिद्ध हो जाएगा जब ये सिद्ध होगा तो आपको ऐसे पता चलेगा जैसे आप किसी के बारे में सो के सुबह उट गए और आपने जो बाते सोसी थी कि कल क्या था सोजा था वो रात भर में आपको पता चल गया कि उसका ये हो गया जैसे सुबह बोलेंगे सामने कोई आ गया तो उसके बारे में आपको स्वेम को भी पता नहीं चलेगा लेकिन उसके बारे में आप तुरंट बताते जाएंगे या कोई आ गया कि मुझे ये काम ये मेरा होगा या नहीं होगा तो आपके मूँ से असानक निकलेगा होगा या नहीं होगा और उसका फल प्येश को आने वाले भाविश्य में दिखेगा कि आपने बुला था ये काम नहीं होगा तो नहीं हुआ और ये काम होगा तो हो गया ये एक वाक सिद्धी का विसिस परिणाम होता है आप इस मंत्र को जरूर करें और कुछ हमारे सेनल से और भी मंत्र ले शकते हैं आज की वीडियो में इतना ही आग्या देजीएगा आगे ये लिए आपके लिए दूसरा वीडियो लेके चब्दी मिलेंगे हर अर्मादेव